हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को दुनिया भर में Bollywood के नाम से जाना जाता है। दुनिया में सबसे ज्यादा फिल्में बनाने का रिकॉर्ड भारत के नाम है। सेंसर बोर्ड के मुताबिक भारत में हर साल करीब 20 से भी ज्यादा भाषाओं में 1500 से 2000 फिल्में बनाई जाती है। Indian Cinema के 109 साल पूरे हो चुके हैं। 3 मई 1913 को रिलीज हुई फिल्म राजा हरिश्चंद्र से शुरू हुआ सिनेमा का सफर आज तक जारी है। 109 साल में भारतीय सिनेमा ने कई उपलब्धियां हासिल की हैं। आलम आरा फिल्म भारतीय सिनेमा इतिहास की एक खास फिल्म है। आलम आरा के डायरेक्टर आर्देशीर ईरानी थे। फिल्म में मास्टर विट्ठल और जुबैदा मुख्य भूमिका में थे। फिल्म का प्रसारण 1931 में हुआ था। सिनेमा के इस लंबे सफर में कई दिलचस्प पड़ाव आए। कई दौर तो Bollywood के लिए मील का पत्थर साबित हुए। 109 सालों में यह जर्नी कैसी रही और दशक दर दशक Indian Cinema कैसे बदला, चलिए जानते हैं। भारतीय सिनेमा के पिता दादा साहब फाल्के ने भारत की पहली लंबी फिल्म राजा हरिश्चंद्र बनाई, जो सन 1913 में प्रदर्शित हुई। मुख्य फिल्म होने के बावजूद इसे व्यावसायिक सफलता मिली। दादा साहब केवल निर्माता नहीं थे, बल्कि निर्देशक, लेखक, कैमरामैन, संपादक, मेकअप कलाकार और कला निर्देशक भी थे। भारतीय सिनेमा की पहली फिल्म राजा हरिश्चंद्र थी, जिसे 1914 में लंदन में प्रदर्शित किया गया था। हालांकि भारतीय सिनेमा के सबसे पहले प्रभावशाली व्यक्तित्व दादा साहब फाल्के ने 1913 से 1918 तक 23 फिल्मों का निर्माण और संचालन किया। भारतीय फिल्म उद्योग की प्रारंभिक वृद्धि हॉलीवुड की तुलना में तेज नहीं थी। 1920 के दशक की शुरुआत में कई नई फिल्म निर्माण करने वाली कंपनियां उभरकर सामने आई। 20 के दशक में महाभारत और रामायण पौराणिक और ऐतिहासिक तथ्यों और एपिसोड के आधार पर फिल्मों का बोलबाला रहा, लेकिन भारतीय दर्शकों ने हॉलीवुड की फिल्मों, विशेष रूप से एक्शन फिल्मों का स्वागत किया। अर्देशीर ईरानी द्वारा निर्मित ध्वनि सहित पहली आलम आरा फिल्म थी, जो कि सन 1931 में बॉम्बे में प्रदर्शित हुई। यह भारत की पहली ध्वनि फिल्म थी। आलम आरा के प्रदर्शन ने भारतीय सिनेमा के इतिहास में एक नए युग की शुरुआत की। फिरोज शाह आलम आरा के पहले संगीत निर्देशक थे। 1931 में आलम आरा के लिए रिकॉर्ड किया गया पहला गीत दे दे खुदा के नाम पर था। ये वजीर मोहम्मद खान द्वारा गाया गया था। इसके बाद कई निर्माण कंपनियों ने कई फिल्मों को रिलीज किया, जिसकी वजह से भारतीय सिनेमा में काफी वृद्धि हुई। 1927 में 108 फिल्मों का निर्माण किया गया, जबकि 1931 में 328 फिल्मों का निर्माण हुआ। इसी समय एक बड़ा फिल्म हॉल भी निर्मित किया गया, जिससे दर्शकों की संख्या में एक महत्वपूर्ण वृद्धि हुई। 1930 और 1940 के दौरान कई प्रख्यात फिल्मी हस्तियां जैसे देवकी बोस, चेतन आनंद, एस एस वासन, नितिन बोस और कई अन्य प्रसिद्ध लोगों को फिल्मी पर्दे पर उतारा गया। बोलती फिल्में ब्लैक एंड व्हाइट हुआ करती थी, इसलिए पर्दे को रंगीन करने का जिम्मा उठाया डायरेक्टर मोती जी गिदवानी ने, जिन्होंने 1937 आलम आरा के निर्देशक आर्देशीर ईरानी के साथ मिलकर पहली रंगीन फिल्म किसान कन्या बनाई। वैसे 1933 में आई वी शांताराम की शिरंध्री पहली रंगीन फिल्म हो सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। दरअसल वी शांताराम ने फिल्म को रंगीन बनाने के लिए काफी जतन किए और इसे जर्मनी तक लेकर भी गए, लेकिन बात नहीं बन सकी और शांताराम ये इतिहास रचने से चूक गए। Bollywood में मसाला फिल्मों का आगमन 1970 के दशक में हुआ। राजेश खन्ना, धर्मेंद्र, संजीव कुमार, हेमा मालिनी जैसे और अन्य कई अभिनेताओं के आगमन ने दर्शकों को मंत्रमुग्ध और मोहित किया। सबसे प्रमुख और सफल निर्देशक मनमोहन देसाई को कई लोगों ने मसाला फिल्मों के जनक के रूप में माना है। मनमोहन देसाई के अनुसार, मैं चाहता हूं कि लोग अपने दुख को भूल जाएं, मैं उन्हें उन सपनों की दुनिया में ले जाना चाहता हूं जहां कोई गरीबी नहीं, जहां कोई भिखारी नहीं, जहां भाग्य दयालु है और भगवान अपने समुदाय की देखभाल करने में व्यस्त है। रमेश सिप्पी द्वारा निर्देशित फिल्म शोले ने न केवल अंतर्राष्ट्रीय ख्याति अर्जित की, बल्कि अमिताभ बच्चन को भी सुपरस्टार बनाया, बल्कि अमिताभ बच्चन को भी सुपरस्टार बनाया। 1980 के दशक में कई महिला निर्देशकों जैसे मीरा नायर, अपर्णा सेन और अन्य लोगों ने अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन दिया। 1981 में फिल्म उमराव जान में रेखा के असाधारण और शानदार प्रदर्शन को हम कैसे भूल सकते हैं। 1990 के दशक में शाहरुख खान, सलमान खान, माधुरी दीक्षित, आमिर खान, जूही चावला, चिरंजीवी और कई अन्य कलाकारों का एक नया दल फिल्मी दुनिया में दिखाई दिया। अभिनेताओं की इस नई शैली ने अपने प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए नई तकनीकों का इस्तेमाल किया, जिसने आगे बढ़कर भारतीय फिल्म उद्योग को उन्नत के शिखर पर पहुंचा दिया। वर्ष 2008 में भारतीय फिल्म उद्योग के लिए भारतीय फिल्म स्लमडॉग मिलेनियर में सर्वश्रेष्ठ संगीत के लिए ए आर रहमान को अकादमी पुरस्कार मिले। भारतीय सिनेमा अब भारत तक सीमित नहीं है और अब इसकी सराहना अंतर्राष्ट्रीय दर्शकों द्वारा की जा रही है। Bollywood बॉक्स ऑफिस संग्रह में विदेशी बाजार का योगदान काफी उल्लेखनीय है। 2013 में भारत के नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में 30 फिल्म प्रोडक्शन कंपनियों को सूचीबद्ध किया गया था। मल्टीप्लेक्स भी कर प्रोत्साहनों के कारण सेंसेक्स भारत में तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। फिल्मों की लोकप्रियता के बारे में बताते हुए अक्सर आपने Blockbuster शब्द सुना होगा, लेकिन क्या आपको मालूम है यह शब्द कहां से आया? Blockbuster दो शब्दों ब्लॉक और बस्ट से मिलकर बना है। पहली बार इसका उपयोग बड़े धमाके के तौर पर किया गया था, जिसकी चपेट में बहुत से लोग आए हों, लेकिन अब लोकप्रिय और सफल फिल्मों के लिए Blockbuster शब्द का उपयोग किया जाता है। हिंदी सिनेमा में कई Blockbuster फिल्में हैं, जैसे नरगिस दत्त की मदर इंडिया, आमिर खान की लगान, शाहरुख खान और काजोल की दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।